Hello students, आज इस वीडियो में हम exercise 6.4 से question number 4 solve करेंगे Question number 4 है A, B, C, D is a quadrilateral Is A, B plus B, C plus C, D plus D, A greater than A, C plus B, D जो sign है यह greater than का है तो देखिए इस question में दिया गया है कि A, B, C, D, A एक quadrilateral है अब पूछा गया है कि क्या A, B plus B, C plus C, D plus D, A कि क्या इन 4 sides का sum greater than A, C plus B, D से यहाँ पर यह जो A, C और B, D है वो quadrilateral के diagonal है तो पूछा गया कि क्या इन 4 sides का sum greater than है इन 2 diagonals के sum से हमें यह बताना है तो देखिए, we know that the sum of any 2 sides of a triangle is greater than the third side हम जानते हैं कि एक triangle की किनी 2 sides का sum third side से बढ़ा होता है तो देखिए, अब यहाँ पर देखिए, इस quadrilateral में 4 triangles बन रही है तो देखिए, सबसे पहले triangle A, B, C में देखिए देखिए, हम सबसे पहले वो triangle ले लेंगे, जिसमें कि यह side A, B आ रही है इन 2 sides का sum जो है, वो greater than होगा, third side AC से तो therefore in triangle ABC, इसलिए triangle ABC में AB plus BC इन 2 sides का sum greater than है, third side AC से इसे मैंने number दे दिया है 1 तो देखिए, अब अगली triangle हम कौन से लेंगे? अगली triangle हम ले रहे हैं A, B, D देखिए, देखिए, हम वो triangle ले रहे हैं सबसे पहले, जिनमें side AB आ रही है तो अगली triangle है, देखिए, AB, D तो अब देखिए, इस triangle में भी किनी 2 sides का sum, third side से बढ़ा होगा तो यहाँ पे देखिए, AB plus AD इन 2 sides का sum greater than है, third side BD से तो इन triangle ABD, triangle ABD में AB plus AD इन 2 sides का sum greater than है, third side BD से और इसे मैंने number देदिया है, 2 अब देखिए, अगली triangle हम बोलेंगे, जिनमें ये side CD आ रही है तो देखिए, अगली triangle हम ले ले लेंगे, triangle CDA देखिए, इस triangle में, जो ये triangle है CDA इसमें ये side आ रही है न, CD तो मैंने ये triangle ले लिए, अब देखिए, इस triangle में भी किनी two sides का sum third side से बढ़ा होगा, तो यहाँ पर ये जो two sides है CD और DA इन two sides का sum जो है greater than होगा third side AC से तो इन triangle CDA, triangle CDA में CD plus DA is greater than AC इन two sides का sum greater than है third side AC से अब देखिए, अगली triangle हम कौन सी लेंगे, हम वो triangle ले रहे हैं देखिए जिसमें side CD आ रही है, तो अगली triangle अब ले लेंगे हम triangle CDB, ये वली triangle, अब देखिए, इस triangle में भी किनी two sides का sum third side से बढ़ा होगा, तो देखिए, इस triangle की, ये जो two sides है BC और CD, इन two sides का sum greater than होगा, third side BDC, तो इन triangle CDB, triangle CDB में BC plus CD is greater than BDC, कि इन two sides का sum greater than है third side BDC, और इसे मैंने number दे दिया है four, अब देखिए, अब हम one, two, three और four, इन चारो को हम add कर लेंगे, तो देखिए, एडिंग one, two, three and four on both sides we get, तो अब देखिए, हम one, two, three and four, इन चारो को add कर रहे हैं, अब देखिए, कैसे add करेंगे, जो left side पे हैं, उन्हें left side में add करेंगे, और right side वालों को right side वाले में add करेंगे ठीक है जैसे कि number 1 पे कहा है AB plus BC तो देखे AB plus BC मैंने ऐसी लिखा अब number 2 पे left side पे कहा है AB plus AD तो देखे left side वालों को हम left side में add करेंगे तो AB plus BC plus फिर हम लिखेंगे AB plus AD ठीक है फिर नंबर 3 पे क्या है? देखे, left side में CD plus DA, तो plus CD plus DA, ठीक है? फिर अब 4th नंबर पे left side पे क्या है? BC plus CD, तो BC plus CD, तो देखे, यह जो left side पे थे, हमने उन सब को left side वालों को add कर लिया है, ठीक है? फिर greater than का sign है, अब right side वालों को right side वालों में add करेंगे, यह नमबर 1 पे क्या है AC, तो AC, फिर प्लस नमबर 2 पे क्या है राइट साइड में BD, फिर प्लस नमबर 3 पे क्या है राइट साइड में AC, फिर प्लस नमबर 4 पे क्या है BD, और देखे राइट साइड वालों को मैंने राइट साइड वालों में ही एड कर लिया है, अब यहां ठीक है फिर देखें ये BC है और ये भी BC है यहाँ पकितने BC है 1 2 BC है तो PLUS 2 BC उसके बाद देखें ये AD है और फिर ये.'ла है देखें आप चाहे AD लिखे या DA लिखे एक ही बात है तो देखें यहाँ पर कितने d a है दो d a है एक यह है और एक है तो हम यह लिख लेंगे plus 2 d a ठीक है फिर यहाँ पर देखिए एक c d यह है और एक दूसरा c d न है तो कितने c d है one two two c d है तो मैं लिख लेंगे plus 2 c d तो देखिए इन सब को मैंने plus करा इस तरह से यह आया फिर greater than का sign अब देखंगे AC है और यहां पर bC मैं लिखें C 사इओ मैं लिखें हो 2AC अंदर क्या बचा देखे 2 तो बाहर ले लिया तो अंदर क्या बचा A B प्लस 2 बाहर कोमा ले लिया तो क्या बचा B C फिर प्लस यहां क्या बचा D A फिर प्लस यहां से भी 2 बाहर ले लिया तो क्या बचा है C D फिर greater than का sign अब देखे इसके साथ भी 2 है और इसके साथ भी 2 है तो यहां से 2 common आ जाएगा ठीक है 2 बाहर कॉमर ले लिया तो अंदर क्या बचा देखे यह 2 तो बाहर आ गया तो अंदर bracket में क्या बचा AC फिर plus 2 तो बाहर कॉमर आ चुका है तो अंदर क्या बचा BD अब देखे यहां भी 2 कोमर है और यहां भी बाहर 2 कोमर है तो देखे 2 से 2 कैंसल हो जाएगा तो क्या बचा है यहां पर देखे AB plus BC plus DA plus CD greater than का sign AC plus BD तो देखे क्या आगया है आपर AB plus BC plus DA plus CD is greater than AC plus BD कि इन 4 sides का जो सम है वो greater than है इन 2 diagnosis के सम से और हमें यही बताना था तो आज इस वीडियो में हमने question number 4 solve करा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe Thank you